सब्सक्राइब करें हमारा योट्यूब चैनल और जरूर दुमाई एक घंटा ताकि आपको मिलते रहें लेटिस्ट ख़बरों की नोटिफिकेशन्स लोधियाना से एक बड़ी ख़बर है लोधियाना के मीना बजार चौंक के पास आग लगी है शनिवार रात साड़े आठ बजे के करीम शहर के बीचो बीच स्थित मीना बजार चौंक के पास हैपी गार्मेंट्स नाम की कपडों की दुकान में आग लग गई थी कुछ ही मिन्टों में दुकान का सारा समान जलकर राख होया था फायर विगेट की दो गाडियों वह दस कर्मियों ने बड़ी में शकत के बाद वह 35 मिन्टों में आग पर काबू पालिया वरना आग साथ की दुकानों को भी अपनी चपेट में ले सकती थी अगर ऐसा हो जाता तो स्थिती और भी गंबीर हो सकती थी क्योंकि यह बजार बहुती तंग सड़क पर है यह दुकान स्थानिय निवासी हरीश कुमार की बताई जा रही है आग के कारणों का अभी तक पता नहीं लग सका है फायर अफसर श्रिष्टी नात ने वन न्यूस चैनल के संबादाता को बताया कि लुधियाना फायर विगेड हर सिती से निफटने के लिए 2400 घंड तैयार रहता है लुधियाना से हरीश शर्मा की रिपूट अजी सब्सक्राइब नोवाजी के फंदरा मिनट ते सानुस तला इसी कि कि मीनदा बजार दे कोल दुपान दे बीच आग लगी है अजी गटियान लेके थे आये ता फैंतीय मिनटा लगे सानुस अकब जानते वीचे घटियों तो चलन तो इथे पहुंचन ते आग बुझगी है पैंती मिनटा लगे जा लेगे सुझे तकरीब सटे दस भारा मते लगे हैने आग बजा अग बास है